आज बनाते हैं Samad's Kitchen में मूंग की दाल और सोया मेथी की सब्ज़ी, जो कि बहुत हेल्दी और tasty है और winter के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पे मैंने ली है मूंग की दाल और धो लिया है इसको, धो करके भिगो दिया था दो घंटे पहले, जो कि बहुत अच्छी तरह से भीग गई है। और अब ये है मेथी, बहुत बढ़िया ताज़ी मेथी आ रही है। मेथी है और साथ में है सोया। तो मेथी मैंने ली है कोई 400 ग्राम, धो करके साफ़ कर लिया है। और इनके जो मोटे वाले डंठल थे उसको निकाल लिया और सॉफ्ट वाले जो डंठल हैं उनको ले लिया और इनको ऐसे बारीक बारीक हमें कट कर लेना है। और इसके साथ साथ सोया को भी कट कर लेंगे। सोया से भी अच्छा फ्लेवर आता है। मेथी और सोया का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया लगता है। इसको भी बारीक कट करेंगे। और यहाँ पे तैयार करेंगे थोड़ा मसाला, दस बारह लहसुन, आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ी अदरक और दो लाल मिर्च। इनको पानी डाल करके एक पेस्ट बना लेंगे इसका। ये इससे हमारी सब्ज़ी बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। तो दाल तो आपने बहुत खाई होगी, लेकिन ये सब्ज़ी इस तरह से बना के देखिए, बहुत ही tasty और बहुत हेल्दी। तो कढ़ाई में मैंने तेल लिया है दो तीन बड़े चम्मच, और तेल के गर्म होते ही उसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाला, थोड़ी सी हींग डालेंगे और हरी मिर्च कटी हुई, और इसके साथ प्याज मैंने ज़्यादा ली है तो एक कप बारीक कटी हुई प्याज ली है। प्याज मेथी की कड़वाहट को बैलेंस करेगी और बढ़िया टेस्ट देगी। साथ में लाल मिर्च डाल देंगे और प्याज को ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अभी ये जो दाल है उसको भी डाल दिया है प्याज के साथ, और इसके साथ भी इसको करीब एक मिनट तक तेज़ आंच पर भूनेंगे। इस तरह से करने से दाल बहुत सोंधी और बहुत tasty बनती है। अब डाल देंगे मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर, थोड़ी सी धनिया पाउडर और नमक, और जो तैयार किया है मसाला उसको भी डाल देंगे और इसके साथ भी थोड़ी देर भून लेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए तो करीब मैंने एक मिनट भूना और अब पानी डाल देंगे। तो पानी इसमें थोड़ा सा पड़ेगा क्योंकि हमें इसको सूखा ही रखना है और ये दाल भी आसानी से गल जाती है, इसलिए एक चौथाई कप पानी डाल करके धीमी आंच पे रखा तो 10 से 12 मिनट में दाल गल जाएगी। तो दाल को हमें सिर्फ इतना गलाना है कि ये गल जाए, सॉफ्ट हो जाए पर फटे नहीं, यानी कि बिल्कुल हमें इसको साबुत रखना है और इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो बीच-बीच में चेक करते रहिएगा, टाइम डिफरेंट हो सकता है कुकिंग। और अब हम इसमें जो मेथी और सोया काट के रखा है उसको भी डाल देंगे और मेथी सोया के साथ भी अभी दाल को थोड़ी देर भूनेंगे। तो ये बहुत ही tasty, बहुत हेल्दी रेसिपी है। इसको आप इस winter ज़रूर ट्राई करिए, बहुत पसंद आएगी आपको। तो बस अभी अच्छी तरह से भुन गया है, तो अब क्या करेंगे, धीमी आंच पर दो तीन मिनट इसको और पकाएंगे। तो मेथी से काफ़ी सारा पानी रिलीज़ हुआ है, तो अभी इसको तेज़ आंच करके थोड़ा भून लेंगे क्योंकि हमें इसको ड्राई रखना है। और बस डालेंगे इसमें थोड़ा सा घी, थोड़ा फ्लेवर को इन्हांस करने के लिए, और ये चिली फ्लेक्स जो देखिए देखने में अच्छे लगेंगे गार्निशिंग पर्पज़ के लिए।
तो अब इसको मिला देंगे और आंच को बंद कर देंगे क्योंकि अब ये बिल्कुल तैयार हो गई है। तो बन चुकी है बहुत ही हमारी tasty और बहुत हेल्दी मूंग दाल सोया मेथी की सब्ज़ी, जिसको आप ज्वार, बाजरा, चने की रोटी, मक्के की रोटी के साथ खा सकते हैं। और सोया मेथी वैसे भी विंटर्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे अपना फीडबैक कमेंट के ज़रिए दीजिए।